Welcome to all of you, this is Shukla और आज के इस वीडियो में हमारे पास एक अपडेट है जो कि jee mains और नीट एग्जाम से रिलेटेड है। jee mains और नीट एग्जाम से रिलेटेड अपडेट यह है कि आपके जो एग्ज़ाम है jee mains और नीट के, वो फिर से पोस्टपोन किए जा सकते हैं। गवर्नमेंट जो है वो एग्ज़ाम को फिर से पोस्टपोन करने की तैयारी में है। जो एम एच आर डी है, जो हमारे देश के एजुकेशन मिनिस्टर है श्री रमेश पोखरियाल जी, वो लगातार एन टी ए यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के कॉन्टैक्ट में है। एन टी ए जो है वो jee mains और नीट के एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है, तो उसके कॉन्टैक्ट में है और ये एग्ज़ाम फिर से पोस्टपोन करने की तैयारी की जा रही है। अब आप ये पूछोगे कि अगर एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाते हैं तो फिर से ये एग्ज़ाम कब कराए जाएंगे? तो jee mains और नीट के एग्ज़ाम जो हैं वो अब October तक पोस्टपोन किए जा सकते हैं, यानी October में आपके एग्ज़ाम होंगे। अब देखो ऐसा क्यों हो रहा है, इसके बारे में बात करते हैं। तो jee mains के जो एग्ज़ाम थे और नीट के जो एग्ज़ाम था वो अप्रैल में और अप्रैल के बाद मई में होने थे, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि उस टाइम पे कोरोना आया, कोरोना के केसेस उस टाइम पे कम थे, तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि ये एग्ज़ाम जुलाई के लास्ट में कराए जाएंगे। अब क्या हो रहा है कि जब जुलाई का लास्ट आ रहा है, यानी एग्ज़ाम की डेट पास आती जा रही है, वैसे वैसे कोरोना के जो केस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं, हर दिन दस हज़ार बारह हज़ार केस मिल रहे हैं, जिसके कारण अब एग्ज़ाम फिर से पोस्टपोन करने की मांग की जा रही है। जो पेरेंट्स हैं, जो स्टूडेंट हैं, वो लगातार सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, लगातार जो वो ट्वीट कर रहे हैं, गवर्नमेंट से मांग कर रहे हैं कि एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिए जाएं, क्योंकि कोई भी जो पेरेंट्स है वो अपने बच्चे के हेल्थ के साथ तो खिलवाड़ नहीं कर सकता है, ठीक है। ऐसे में बच्चों का के माइंड में पैनिक भी रहता है, तो ये सब चीज़ें पूरा ध्यान में रखते हुए जो ट्विटर पे या फिर जो सोशल मीडिया के अन्य प्लेटफॉर्म है वहाँ पे जो स्टूडेंट मार्क कर रहे हैं उन सबको देखते हुए गवर्नमेंट फिर से एग्ज़ाम आपके पोस्टपोन करने की तैयारी में है, क्योंकि अब केस लगभग चार लाख के पास पहुँच चुके हैं, अब कोरोना है जो फैल चुका है, ठीक है। तो अब जो एग्ज़ाम है वो इस सिचुएशन में लेना गवर्नमेंट के लिए महंगा पड़ सकता है, तो अब जो है एग्ज़ाम आपके पोस्टपोन करने की तैयारी की जा रही है। ये जो अपडेट है ये हम आपको ऐसे ही नहीं दे रहे हैं, बहुत सारे जो न्यूज़पेपर हैं उन्होंने भी इस चीज़ को छापा है कि एग्ज़ाम जो है वो October में हो सकते हैं jee mains और नीट के, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट है, एक छोटा सा अपडेट हमने आपको बताया। अब आपसे एक रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट क्या है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जब हम ऐसी वीडियो डालते हैं कि आप ट्वीट करो, ट्विटर पे जाके सपोर्ट करो, तो ऐसे में क्या है ना, बहुत सारे लोग मतलब जाके कमेंट सेक्शन पे अब्यूज़ करते हैं, ठीक है। हमें अब्यूज़ करेंगे या फिर एन टी ए है उसे अब्यूज़ करेंगे, जो मिनिस्टर है उसे अब्यूज़ करेंगे, तो ये सब चीज़ें जो है ना वो साइबर बुलिंग के अंदर आती हैं, ठीक है। आप सब पढ़े लिखे हो यार, सबके सब पढ़ रहे हो, तैयारी कर रहे हो, तो ऐसा आपके मुंह से शोभा नहीं देता है। अगर आपको लाइफ में कुछ करना है ना, कुछ अचीव करना है ना, उसके लिए आपको किसी से सही तरीके से बात करनी आनी चाहिए, ठीक है। आप सबके सब पढ़े लिखे हो यार, आपको बताने की ज़रूरत नहीं, सब अच्छे घर से हो, ठीक है। तो अपने फैमिली का सोचो यार, कम से कम अपने फ्यूचर का सोचो, आपको ऐसी चीज़ें बिल्कुल शोभा नहीं देती हैं, ठीक है। आप सबके सब एक अच्छी जगह पे जाने वाले हो।